हेलो डियर स्टूडेंट, मैं Vimal Agrawal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में D pharma first year subject pharmacology chapter drug acting on respiratory system topic drugs use in treatment of cough like expectorant and antitussive पर बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से D pharmacy first year and D pharmacy second year के सब्जेक्ट के लिए online video lecture and paramedical government staff vacancy से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहते हैं। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नो, नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुंच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे ऐसी ड्रग्स जो कि हम ट्रीटमेंट ऑफ कफ में यूज़ कर सकते हैं। कफ को ट्रीट करने के लिए जो मेडिसिन्स यूज़ की जाती हैं वो उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक तो एक्सपेक्टोरेंट ऐसी मेडिसिन्स होती हैं जो को जो कि कफ को ट्रीट करने में यूज़ में लाई जाती हैं, और दूसरी एंटीट्यूसिव मेडिसिन्स ऐसी होती हैं जो कि कफ को ट्रीट करने के लिए यूज़ में लाई जाती हैं। अब इसके इंट्रोडक्शन की अगर बात कर लें, बेसिकली एक्सपेक्टोरेंट को अगर डिफाइन करें तो एक्सपेक्टोरेंट वह मेडिसिन की कैटेगरी है जिसको लेने से या जिस टाइप की मेडिसिन को लेने से जो म्यूकस होता है उसको थिन करने के बाद में वो बॉडी से एक्सक्रीट कराती हैं। बॉडी से बोलें या रेस्पिरेटरी से बोलें, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से म्यूकस को थिन करने के बाद में जो एक्सक्रीट कराते हैं, बाहर की तरफ उसको निकालते हैं, वो एक्सपेक्टोरेंट कैटेगरी की मेडिसिन होती हैं। और एंटीट्यूसिव मेडिसिन जो होती हैं वो कफ सप्रेसेंट मेडिसिन होती हैं, जो खांसी होती है, कफ होती है, उसको सप्रेस करने का काम करती हैं। बट किस तरीके से ये अपना एक्शन शो करती हैं, एंटीट्यूसिव मेडिसिन सीएनएस पर वर्क करके यहाँ जो कफ के रिफ्लेक्स आ रहे हैं उनको ब्लॉक करने का काम करती हैं, जिससे कफ सप्रेस हो जाता है और खांसी में कहीं हद तक रिलीफ देखने के लिए मिलता है। आगे इसके इंट्रोडक्शन की बात कर लें और इसको पढ़ लें तो cough is a protective reflex by which an irritant और obstructive material is expelled from the respiratory tract. यहाँ पर क्लियर इस लाइन में बताया गया है कि जो कफ होती है वो एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है, बॉडी के द्वारा आया हुआ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। और ये कब क्रिएट होता है, जब रेस्पिरेटरी में कोई इरिटेशन कॉज हो या फिर कोई ऑब्स्ट्रक्टिव, मतलब कोई ऐसा मटेरियल, ऑब्स्ट्रक्टिव मटेरियल वह मटेरियल जो कि वहां पर कोई रुकावट पैदा कर रहा है, इस तरीके का अगर मटेरियल रेस्पिरेटरी में होता है, लाइक म्यूकस जो होता है वो भी इसी तरीके का मटेरियल है। म्यूकस की बात करो या कफ की बात करो, मींस के प्लेग्म की बात करो, प्लेग्म जो कफ होता है वो भी ऑब्स्ट्रक्टिव मटेरियल होता है, रुकावट पैदा कर सकता है हमारे Respiratory System में। तो जो रुकावट पैदा कर रहा है या जो इरिटेशन कॉज कर रहा है हमारी रेस्पिरेटरी में, उसको बाहर निकालने के लिए यहाँ पर हमको कफ आती है, एज ए प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है कफ।
अगर म्यूकस का फॉर्मेशन ज़्यादा हो रहा है तो उसको बाहर निकालने के लिए कफ आना ज़रूरी होता है और ये प्रोटेक्शन इफेक्ट होता है। किस तरीके का मैकेनिज्म रहता है कफ का, यहाँ पर किस तरीके से कफ आती है बता रहा है। There is a deep inspiration, हम इंस्पायरेशन करें, डीप इंस्पायरेशन करें। डीप इंस्पायरेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें नेचर से लंग्स तक ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम किया जाता है। तो अगर हम डीप इंस्पायरेशन कर रहे हैं, डीप इंस्पायरेशन करने से जो ग्लॉटिस होता है वो क्लोज हो जाता है टेम्परली, हाँ परमानेंट नहीं होता है, टेम्परली क्लोज हो जाता है ग्लॉटिस। तो ग्लॉटिस क्या होता है, ग्लॉटिस की अगर बात करें तो ग्लॉटिस जो होता है वो पार्ट होता है यहाँ पर middle part of larynx, larynx का मिडिल पार्ट होता है ग्लॉटिस, वो क्या कर जाता है, क्लोज हो जाता है। क्लोज होने के बाद में इसमें आगे बता रहा है this increase the intra intrathoracic pressure, और जो थोरेसिस रीजन होता है, थोरेसिस रीजन का इंटरनल का जो प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाता है। अच्छा, इंक्रीज होने की वजह से क्या क्या चीज़ें प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, जो कार्डियक आउटपुट है एंड आर्टीरियल प्रेशर है उसमें इन्फ्लुएंस आ सकता है, उसमें चेंजेस आ सकता है, ये चीज़ें देखने के लिए मिल सकती हैं। अब जब प्रेशर ज़्यादा क्रिएट होगा, इंक्रीज होगा, तो वहाँ पर फिर फोर्सफुली एक्सपायरेशन, इसमें लिखा है forcefully expiration which open the glottis suddenly, और जैसे ही प्रेशर ज़्यादा क्रिएट होता है तो सडनली वहाँ से एक्सपायरेशन होगा एयर का और ग्लॉटिस सडनली ओपन कर जाएगा। तो ये कफ का मैकेनिज्म होता है। दोबारा रिपीट कर लें तो कफ के मैकेनिज्म में यहाँ पर बताया डीप इंस्पायरेशन करेंगे आप, सांस डीप सांस लेंगे, गहरी सांस लेंगे, जिससे क्या होता है ग्लॉटिस जो कि लेरेंक्स का एक मिडिल पार्ट होता है वो क्लोज हो जाता है टेम्परली, उसकी वजह से इंट्राथोरेसिस रीजन का प्रेशर बढ़ जाता है, उसकी वजह से यहाँ पर एक्सपायरेशन होता है फोर्सफुली और उससे ग्लॉटिस सडनली ओपन हो जाता है। ये प्रोसेस होती है जब कफ आती है, खांसी आती है। तो उसके बाद अगर आगे बात कर लें, now the pulmonary air which is force thoroughly the trachea, pulmonary जो एयर होती है वो वहाँ से फोर्सफुली ट्रैकिया की तरफ मूव करती है और उसी के साथ साथ carry with the obstructive secretion of the respiratory tract. तो जो पल्मोनरी एयर ट्रैकिया की तरफ मूव कर रही है लंग्स से, वो अपने साथ ऑब्स्ट्रक्टिव सीक्रेशन मतलब जो बलगम है, जो म्यूकस का फॉर्मेशन ज़्यादा हो रखा है, उसको भी बाहर निकालने का काम करेगी। कहाँ से? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से। वो भी आगे की तरफ मूव ऑन करेगा, बाहर निकलने की कोशिश करेगा। तो कफ आना गलत नहीं होता है, ये एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है और ये इसलिए आता है क्योंकि म्यूकस का फॉर्मेशन रेस्पिरेटरी में ज़्यादा हो रहा है और उसको बाहर निकालना यहाँ पर ज़रूरी होता है, जब भी इन्फेक्शन जो होता है वो कहीं ना कहीं ट्रीट हो पाता है। उसके बाद अगर हम बात कर लें नेक्स्ट पैराग्राफ की, drugs use in the treatment of cough. अब ऐसी कौन सी ड्रग्स जो कि हम कफ के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं?
First one pharyngeal demulcent, second is expectorant और थर्ड is antitussive. ठीक है, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। अगर हम आगे बात कर लें तो यहाँ पर ये डिटेल में दी हुई है, इनका ये क्लासिफिकेशन दिया हुआ है जो कि आपको पढ़ना है। इसमें बताया गया है, कैटेगरी बताई गई है और कैटेगरी वाइज यहाँ पर मेडिसिन को भी एक्सप्लेन किया गया है। तो यहाँ पर जो मेडिसिन हम यूज़ करते हैं कफ को ट्रीट करने के लिए वो फेरेंगल डिमुलसेंट पहला है, सेकंड एक्सपेक्टोरेंट है और तीसरा एंटीटुसिव है। तो फेरेंगल डिमुलसेंट क्या होता है? फेरेंगल तो फेरेंक्स जो पार्ट होता है ना, जो थ्रोट में, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट सिस्टम में जो फेरेंगल पार्ट होता है थ्रोट में, उसमें डिमुलसेंट इफेक्ट, हाँ डिमुलसेंट इफेक्ट मतलब अगर फेरेंगल पार्ट में इन्फ्लामेशन और इरिटेशन कॉज हो रहा है तो उसको ट्रीट करने के लिए जो मेडिसिन का इफेक्ट आता है डिमुलसेंट इफेक्ट कहलाता है। तो उसकी वजह से भी, तो अगर थ्रोट में इरिटेशन और इन्फ्लामेशन है उसकी वजह से भी खराश रहती है, खांसी आ सकती है, तो उसको ट्रीट करने के लिए हम यहाँ पर फेरेंगल डिमुलसेंट कैटेगरी की मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मेडिसिन के नेम भी दिए हुए हैं जैसे कि सिरप्स, लिंटस, लॉजेंज एंड लिक्विराइज। अब ये किस तरीके से काम करती हैं ये हम आगे देखेंगे। इस क्लासिफिकेशन में हम शॉर्ट में बता दे रहे हैं, आगे हम इसको डिटेल में भी पढ़ेंगे। एक्सपेक्टोरेंट की बात कर लें तो एक्सपेक्टोरेंट का दूसरा नाम म्यूकोकाइनेटिक है। हाँ, म्यूको मतलब म्यूकस और काइनेटिक मतलब मूवमेंट, मतलब एक्सपेक्टोरेंट म्यूकस का मूवमेंट कराने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। मूवमेंट मतलब कि लंग्स से बाहर निकालने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। ये तीन तरीके से काम करता है। एक डायरेक्ट एक्सपेक्टोरेंट मतलब डायरेक्ट म्यूकस के पास जाके उसको बाहर निकालने का काम करता है। रिफ्लेक्स एक्सपेक्टोरेंट, पहले रिफ्लेक्स लेके आएगा और उस रिफ्लेक्स की वजह से म्यूकस ऑटोमेटिक ऊपर की तरफ बाहर की तरफ निकलने लगता है। उसके बाद म्यूकोलाइटिक, म्यूकोलाइटिक की तरह भी काम करता है। म्यूकोलाइटिक मतलब म्यूकस को तोड़ने का काम करता है। जब म्यूकस टूट जाएगा, थिक से थिन हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली वो एक्सपेल्ड हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। उसके बाद थर्ड कैटेगरी एंटीटुसिव। एंटीटुसिव जो होता है वो इस तरीके का इफेक्ट है, सीएनएस पर वर्क करके वो हमारे कफ को सप्रेसेंट करने का काम करता है। सीएनएस पर काम करके कफ को सप्रेसेंट करता है। अब कफ मतलब जो खांसी अगर आ रही है तो उसके भी रिफ्लेक्स ब्रेन तक पहुंचते हैं, जब रिटर्न में रिफ्लेक्स आते हैं देन उसके बाद में कफ क्रिएट होती है। तो यहाँ पर ये बताने की कोशिश कर रहा है, अगर हम उस एरिया को सप्रेस कर दें जो कि कफ के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है जो कफ को रेगुलेट कर रहा है, अगर उसी को हम सप्रेस कर दें, ब्लॉक कर दें, तो फिर हमें जो कफ के रिफ्लेक्स हैं वो रीड माइंड नहीं कर पाएगा, ब्रेन रीड कर नहीं पाएगा और यहाँ पर जो कफ है वो नहीं क्रिएट हो पाएगी। कितनी आ, किस तरीके की मेडिसिन होती हैं? ओपियोइड्स होती हैं, जैसे कि कोडीन हो गया, और भी इसमें मेडिसिन हैं, आप इसको रीड कर लीजिएगा। ये सारी की सारी एंटीट्यूसिव मेडिसिन होती हैं, ओपियोइड्स में आती हैं और नॉन ओपियोइड्स आती हैं। हाँ, ये नशीली मेडिसिन होती हैं ओपियोइड्स मेडिसिन, इनका एडिक्शन भी होता है बॉडी के लिए। नॉन ओपियोइड्स जो होती हैं वो एडिक्शन नहीं करती हैं बॉडी के लिए, बट उनका काम एज ए एंटीट्यूसिव अपना एक्शन शो करती हैं। एंटी हिस्टामिनिक मेडिसिन भी होती हैं, जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, क्लोरफेनरामाइन, डाइफेनहाइड्रामाइन, प्रोमेथाजीन, ये एंटी हिस्टामिक ड्रग्स होती हैं। बेसिकली हिस्टामिन एक ऐसा केमिकल है जो कि ये बॉडी में अलग अलग जगह पर रिलीज होता है और इसका एक पर्टिकुलर फंक्शन भी होता है। बट हम तो यहाँ रेस्पिरेटरी के बारे में बात करेंगे। तो रेस्पिरेटरी में अगर इसका रिलीज ज़्यादा है, अगर रेस्पिरेटरी में रिलीज ज़्यादा है तो ये ब्रोंकियल्स को स्पाज्म कर सकता है। ब्रोंकियल्स को स्पाज्म करेगा तो फिर सांस लेने में प्रॉब्लम होगी और खांसी भी आने के चांसेस रहेंगे। तो वहाँ पर हम एंटी हिस्टामिनिक, एंटी हिस्टामिनिक मतलब कि हिस्टामिन के रिलीज को रोकने का काम करते हैं और इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बाकी का आप वीडियो को पॉज करके इस क्लासिफिकेशन को अगर नोट करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी का आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि किस कैटेगरी में कौन सी मेडिसिन बिलोंग करती है। अब काम क्या करती है वो हमने यहाँ पर भी एक्सप्लेन कर दिया और आगे भी इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो आगे अगर हम बात कर लें वन बाई वन अब क्लियर करेंगे। यहाँ पर फेरेंगल डिमुलसेंट, फेरेंगल डिमुलसेंट दिया हुआ है। They are syrup, linctus, lozenge and liquorice, ये इसकी मेडिसिन होती हैं। They produce a smooth coating over the pharyngeal mucosa, और ये क्या करने का काम करती हैं, एक स्मूथ कोटिंग कवर करती हैं फेरेंगल म्यूकोसा पर। हाँ, फेरेंगल जो थ्रोट का पार्ट है, इंटरनल जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, उस पर एक स्मूथ कोटिंग कवर कर लेंगी। This effect produce directly और by increasing flow the saliva. इससे क्या होता है, डायरेक्टली uh, और यहाँ पर जो सलाइवा का सिक्रेशन है ना वो इंक्रीज कर जाता है, फ्लो ऑफ सलाइवा है वो भी इंक्रीज करेगा, उससे भी यहाँ पर रिलीफ मिलने के चांसेस रहते हैं। So they reduce the afferent impulse arising from the irritated pharyngeal mucosa. अच्छा, जब फेरेंगल म्यूकोसा पर इन्होंने एक स्मूथ कोटिंग कवर कर ली है तो वहां पर न तो इरिटेशन कॉज होगा और न ही इन्फ्लामेशन कॉज होगा। अब जैसे कि आपने पहले पढ़ा था, इरिटेशन कहीं पर भी अगर कॉज होता है रेस्पिरेटरी में तो ही कफ के रिफ्लेक्स ब्रेन तक पहुंचते हैं और वहां पे हमें रिटर्न में रिफ्लेक्स मिलते हुए कफ क्रिएट होती है। बट स्मूथ कोटिंग करने की वजह से जो इन्फ्लामेशन और इरिटेशन को हमने रोकने का काम किया है, उसकी वजह से यहाँ पर जो इम्पल्स हैं कफ के वो क्रिएट होंगे नहीं और ब्रेन तक सिग्नल पहुंचेगा नहीं। उस तरीके से यहाँ पर कफ में तुमको रिलीफ देखने के लिए मिलेगा। आगे नेक्स्ट टॉपिक की बात कर लें, एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट को भी हम कफ के लिए यूज़ करते हैं और ये एक तरीके का म्यूकोकाइनेटिक एजेंट होता है, जैसे कि म्यूकोकाइनेटिक पहले बता चुके हैं। आगे बात कर लेते हैं, expectorant are drug which increase respiratory tract secretion और लिक्विफाई देम। तो ये एक्सपेक्टोरेंट टाइप की जो ड्रग्स होती हैं वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के सिक्रेशन को बढ़ाने का काम करती हैं। किस तरीके से बढ़ाती हैं, पहले लिक्विफाई करती हैं, जो थिन थिक होता है ना उसको थिन कर देती हैं। हाँ, गाढ़ा जो म्यूकस है उसको पतला करके फिर उसको एक्सक्रीट या बाहर निकालने का काम करती हैं। और ये बता भी रहा है help in the their easily expulsion, जब वो थिक से थिन हो जाएगा तो आसानी से फिर वो बॉडी से बाहर निकलने का काम कर सकता है। अगर आगे अगर हम बात कर लें डायरेक्ट एक्सपेक्टोरेंट की, अगर बात कर लें जो कि एक्सपेक्टोरेंट कैटेगरी से ही बिलोंग करता है, they are Balsam of tolu, balsam of tolu, vasaka, ये दोनों ही मेडिसिन डायरेक्ट एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करती हैं। They are administered orally और इन, इनको ओरली लिया जाता है। They act directly and increase bronchial secretion. ये डायरेक्टली ब्रोंकियल्स पर काम करके वहाँ के सिक्रेशन को बढ़ाने का काम करती हैं। दे इंक्रीज म्यूकोसिलियरी एक्शन। हाँ, और ये किस तरीके का एक्शन शो करती है? Mucociliary action. Mucociliary action ऐसा एक्शन होता है जो मैकेनिज्म ऑफ लंग्स है वो अपने आप को डिफेंस करने लगता है, इससे डिफेंस करने लगता है। इस तरीके का एक्शन यहाँ पर म्यूकोसिलियरी एक्शन देखने के लिए मिलता है। ये भी एक रिलीफ लेके आ सकता है कफ में एक्सपेक्टोरेंट की तरह, क्योंकि म्यूकस के फॉर्मेशन को बढ़ा रहा है। जितना फॉर्मेशन बढ़ेगा उतना ही म्यूकस यहाँ से बाहर निकलने के लिए रेस्पॉन्सिबल रहेगा या बाहर निकलेगा, और जितना म्यूकस बाहर निकलेगा उतना ही इन्फेक्शन बॉडी में कम होगा। बॉडी में इन्फेक्शन बोलो या रेस्पिरेटरी में इन्फेक्शन बोलो। नेक्स्ट कैटेगरी रिफ्लेक्स एक्सपेक्टोरेंट है। जैसे कि नाम से पता चल रहा है, इसमें रिफ्लेक्स आते हैं बॉडी के लिए। रिफ्लेक्स आते हुए रिफ्लेक्स के थ्रू म्यूकस जो फॉर्म हो चुका है उसको बाहर निकलने का काम होता है। इसमें पढ़ लेते हैं, these are emetic which is which in sub emetic doses act as a expectorant. तो इसमें जो हम डोज यूज करते हैं वो इमेटिक कैटेगरी की और सब इमेटिक कैटेगरी की डोज यूज करते हैं। सब इमेटिक वह डोज होती हैं जो कि रिफ्लेक्स लेके आती है वोमिटिंग की। हाँ, वोमिटिंग और नोजियस कंडीशंस क्रिएट करने वाली ड्रग्स इमेटिक ड्रग्स होती हैं। उसके बाद बता रहा है these drugs produce mild irritation of gastric mucosa which stimulate gastric reflex. और ये मेडिसिन्स, इमेटिक मेडिसिन्स हमारे जीआईटी में जाके, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जाके इरिटेशन कॉज करती हैं और उससे हमें वोमिटिंग के रिफ्लेक्स आते हैं। हाँ, वोमिटिंग के जब जीआईटी में रिफ्लेक्स आएँगे तो वहीं से जो रिफ्लेक्स रेस्पिरेटरी में वो भी क्रिएट होने लगेंगे, क्योंकि उसी सिस्टम से कोरिलेट करेगा वो। या फिर लोकेशन की बात करें तो रेस्पिरेटरी और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की लोकेशन अपोजिट में है एक दूसरे के, तो जीआईटी में अगर हम रिफ्लेक्स लेके आएँगे तो रेस्पिरेटरी में भी रिफ्लेक्स क्रिएट होंगे। This help to increase the respiratory secretion, और ये हेल्प करेंगे हमारे रेस्पिरेटरी के अंदर जो म्यूकस है उसको सिक्रेट करा के बाहर निकालने के लिए। इन लार्ज डोज, अगर इसकी लार्ज डोज दे देते हैं हम तो वहाँ पर नोजिया और वोमिटिंग भी इंसान को हो सकती है। उसके बाद इसके एग्जाम्पल्स की बात कर लें, रिफ्लेक्स एक्सपेक्टोरेंट कौन से होते हैं, तो ये दो कैटेगरी में डिवाइड किए गए हैं, sodium salt and potassium salt, sorry ammonium salt and potassium salt. Ammonium salt में ammonium chloride and ammonium bicarbonate, potassium salt में पोटेशियम आयोडाइड रहता है। आगे अगर हम बात कर लें तो नेक्स्ट जो टॉपिक है इसमें वो है म्यूकोलाइटिक एजेंट। हाँ, म्यूकोलाइटिक जैसे कि पहले भी बता दिया है, म्यूकस को तोड़ के एक्सक्रीट करने का काम करता है, बाहर निकालने का काम करता है।
This type of drug which decrease the viscosity of sputum, वही स्पुटम जो होता है, स्पुटम की विस्कोसिटी को, सांद्रता को, कंसंट्रेशन को कम करने का काम करता है। This is help in easily expectoration, हाँ, जिससे वो आसानी से बाहर निकल जाए। Following are some mucolytic agent, हाँ, इसमें एग्जाम्पल भी दिए हैं, ये, अ, यहाँ पर तीन चार जो एग्जाम्पल दिए हुए हैं ये म्यूकोलाइटिक एजेंट होते हैं। तो पहला हम पढ़ें एसिटाइल सिस्टीन, ये एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है और किस तरीके से ये काम करता है, ये क्या करता है, it act by opening disulphide bond of mucoprotein present in sputum. Sputum में जो थिक स्पुटम है, अभी अभी जो थिक जो गाढ़ा स्पुटम है उसमें जो म्यूकोप्रोटीन प्रेजेंट है और उसमें जो डाइसल्फाइड बॉन्ड है उसको तोड़ने का या ओपन करने का काम करता है। जब थिक स्पुटम से वो बॉन्ड ओपन हो जाएगा या टूट जाएगा तो वो थिक नहीं रहेगा, फिर स्पुटम वो थिन हो जाएगा, वो पतला हो जाएगा। This make the sputum less viscous, फिर वो कैसा हो जाएगा, लेस विस्कड, हाँ गाढ़ा नहीं रहेगा, वो पतला हो जाएगा। It has to directly administered into the respiratory tract, और एसिटाइल सिस्टीन को हम डायरेक्टली एडमिनिस्टर्ड करने का काम करते हैं रेस्पिरेटरी में। उसके बाद कार्बोक्सीसिस्टीन जो होता है, it act in the same way of acetyl cysteine, तो ये सेम एक ही तरीके से काम करते हैं, एसिटाइल सिस्टीन हो या फिर कार्बोसिस्टीन हो। इसको एडमिनिस्टर्ड ओरली करते हैं और इसका एक साइड इफेक्ट निकल के आ सकता है कि ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल में इरिटेशन और रेसिस कॉज कर सकता है। आगे अगर बात कर लें, थर्ड जो म्यूकोलाइटिक एजेंट है वो है ब्रोमोहेक्सिन। हाँ, ब्रोमोहेक्सिन जो म्यूकोलाइटिक एजेंट है वो किस तरीके से कफ में रिलीफ पहुंचाने का काम करता है। It is obtain from plant Adhatoda vasica. हाँ, ये, अ, नेचुरल प्लांट है, हर्बल प्लांट है, आदा तोड़ा वस-, अ, वसिका, ये इसका बॉटनिकल नेम है। तो इससे ये ऑब्टेन होता है हमें bromhexine. It decrease the viscosity of sputum, sputum की विस्कोसिटी को कम करता है, उसको थिक से थिन बनाने का काम करता है। किस तरीके से करता है, by dissolving the mucopolysaccharide fibre. हाँ, म्यूकोपॉलीसैकेराइड जो फाइबर होते हैं स्पुटम में उसको डिसॉल्व करने का काम करता है। जब वो डिसॉल्व हो जाएंगे तो ऑटोमेटिक जो म्यूकस है वो थिक से थिन हो जाएगा, पतला हो जाएगा। It is useful in mucus plugs are present. हाँ, और ये कहाँ प्रेजेंट होता है ये भी बता रहा है कि म्यूकस प्लग्स में ये प्रेजेंट रहता है। आगे डोज की बात कर लें, एट एम जी इसकी डोज है डेली बेसिस पर, और इसको एट एम जी को हम, आ, दिन में तीन बार दे सकते हैं पेशेंट को। एम्ब्रोक्सोल की अगर बात करें तो ambroxol it is metabolite of bromhexine, तो सेम ब्रोमोहेक्सिन की तरह काम करता है, बट ये मेटाबोलाइट फॉर्म में होता है ब्रोमोहेक्सिन, मतलब सुपीरियर बोल सकते हैं एम्ब्रोक्सोल से। एम्ब्रोक्सोल सुपीरियर होता है ब्रोमोहेक्सिन से, ब्रोमोहेक्सिन से सुपीरियर यहाँ पर एम्ब्रोक्सोल होता है। आगे अगर हम बात कर लें mucolytic agent and uses in similar to bromhexine, तो ब्रोमोहेक्सिन की तरह ही काम करता है बट उससे सुपीरियर होता है। उसके बाद में एंटी टुसुप कैटेगरी की बात कर लें, These drugs act on the C N S, C N S पर काम करती हैं antitussive medicine. They reduce the tussive impulse by raising the threshold of cough centre. हाँ, तो वही बताया था, ये, अ, सी एन एस पर काम करके जो कफ के इम्पल्स क्रिएट हो रहे हैं उनको क्या करने का काम करती हैं, उनको सप्रेस करने का काम करती हैं। जब वो इम्पल्स सप्रेस हो जाएंगे तो इंसान को जो कफ का फॉर्मेशन है वो नहीं हो पाएगा, खांसी उसको नहीं आ पाएगी। Antitussive are use only in dry unproductive cough. तो एंटीट्यूसिव को हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके की कफ में भी यूज़ कर सकते हैं। एंटीट्यूसिव को हम अनप्रोडक्टिव कफ में भी यूज़ कर सकते हैं। अनप्रोडक्टिव कफ वह कफ होती है जिसमें म्यूकस का सिक्रेशन या किसी भी अदर मटेरियल का सिक्रेशन, अ, नहीं होता है, केवल इंसान को खांसी आती है बट वहाँ पर म्यूकस का सिक्रेशन नहीं हो रहा है और नहीं, अ, फॉर्मेशन ऑफ म्यूकस, स्पुटम, बलगम, इस, इस तरीके की चीज़ें देखने के लिए नहीं मिल सकती हैं। उसको ड्राई कफ भी बोल सकते हैं हम, तो उसमें हम यहाँ पर एंटीट्यूसिव का यूज़ कर सकते हैं। एंटीट्यूसिव आर क्लासिफाइड एज, इसको क्लासीफाई किया गया है दो प्रकार से, एक तो ओपियोइड एंटीट्यूसिव और एक नॉन ओपियोइड एंटीट्यूसिव। ओपियोइड एंटीट्यूसिव में जो आती हैं मेडिसिन वो कोडीन एंड फॉलकोडीन आती है। नॉन ओपियोइड्स एंटीट्यूसिव में जो मेडिसिन आती हैं नॉस्केपिन एंड डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन आती है। ओपियोइड एंटीट्यूसिव की पहले बात कर लेते हैं और इसमें कोडीन की बात कर लेते हैं। It is an opium alkaloid, तो opium alkaloid of phenanthrene group का ये कंपाउंड होता है। इट इज नारकोटिक एंटीट्यूसिव, हाँ नशीली मेडिसिन होती हैं ये, नारकोटिक मेडिसिन होती हैं, नशीली मेडिसिन होती हैं, एंटीट्यूसिव की तरह तो काम करती हैं बट नारकोटिक कैटेगरी में आती हैं। It is action are similar but less potent than compare to morphine. हाँ ये सिमिलर एक्शन रखता है मॉर्फिन की तरह बट उससे ज़्यादा पोटेंट नहीं है, जितना मॉर्फिन पोटेंट है एज ए एंटीट्यूसिव उतना कोडीन यहाँ पर उस तरीके का एक्शन नहीं रखता है। और बेसिकली हम इसलिए ल-, लेस पोटेंसी वाली मेडिसिन प्रोवाइड कराते हैं कोडीन को क्योंकि केवल हमको सप्रेस कराना है, हाँ, ज़्यादा इम्पल्स या ज़्यादा सेंसेशन को ब्लॉक नहीं करना है। May be patient unconscious stage में पहुंच सकता है अगर ज़्यादा पोटेंसी की ड्रग हमने सी एन एस पर एक्ट करा दी तो। उसके बाद कोडीन ही यूज़ करते हैं, इसलिए हम आगे बता रहा है it suppress cough for six hour. हाँ सिक्स आवर तक ये कफ को सप्रेस करके रख सकता है। Analgesic and constipation effect are less. हाँ अनाल्जेसिक इफेक्ट कम देखने के लिए मिलेगा, एज ए अनाल्जेसिक यूज़ नहीं कर सकते हैं। और इसका जो कॉन्स्टिपेटिंग इफेक्ट आता है, कॉन्स्टिपेशन जो कब्ज है वो भी कम देखने के लिए मिलेगी। It does not produce tolerance और एडिक्शन। हाँ न तो इसका टॉलरेंस रहता है बॉडी के ऊपर, न ही ये एडिक्शन कॉज करती है। It is administered as syrup of codeine phosphate. हाँ, कोडीन फॉस्फेट नाम से मार्केट में सिरप आती है एज ए एंटीटुसिव कोडीन की, उसको हम यूज़ कर सकते हैं। कै-, कैसे यूज़ करना है, कितना यूज़ करना है, डोज की बात कर लें तो चार, अ, four point, sorry, four to eight M L by mouth. हाँ, ओरली इसको यूज़ कर सकते हैं। वन टाइम में चार एम एल लो या फिर एट एम एल लो, इतनी डोज में इसको यूज़ किया जा सकता है। आगे अगर हम बात कर लें तो आगे यहाँ पर बता दिया है नॉन ओपियोइड एंटीटुसिव। अब नॉन ओपियोइड एंटीटुसिव में कौन सी मेडिसिन होती है? नॉस्केपिन। हाँ, नॉस्केपिन के बारे में पढ़ लेते हैं। It is an opium alkaloid of benzyl isoquinolone group. तो ये भी ओपियम एल्केलॉइड होता है जो कि बेंजाइल आइसोक्यूनोलोन ग्रुप से बिलोंग करता है। It is equivalent, it is equivalent codeine in antitussive effect. हाँ, तो ये बिल्कुल इक्विवेलेंट इफेक्ट शो करता है कोडीन की तरह ही, बट इतना फर्क है वो ओपियोइड, वो नशीली मेडिसिन में आता है और ये नॉन ओपियोइड्स मेडिसिन में आता है, ये नशीली मेडिसिन नहीं होती हैं। उसके बाद but it has no analgesic effect, ये भी कोई एनाल्जेसिक इफेक्ट शो नहीं करता है, ये भी कोई पेन किलर या पेन में रिलीफ पहुंचाने का काम नहीं करता है। Also it is no narcotic और एडिक्शन प्रॉपर्टीज, और नहीं ये कोई नारकोटिक नशीली इफेक्ट शो करता है और नहीं ये बॉडी के लिए एडिक्शन क्रिएट करता है। So it is group as non opioid antitussive, इसलिए इसको नॉन ओपियोइड एंटीटुसिव में रखा गया है। इसके एडवर्स इफेक्ट हमको नोजिया हो सकता है। नोजिया मीन्स के, अ, वोमिटिंग से होने वाली पहले की कंडीशंस। हाँ, नोजिया मीन्स के, अ, वोमिटिंग जैसा फील होगा बट वोमिटिंग क्रिएट नहीं होगी या वोमिटिंग कॉज नहीं होगी बट वोमिटिंग जैसा फील होगा। हेडेक, हेडेक पता ही है, सिर में दर्द, हेड मतलब सिर एंड एक मतलब पेन, तो हेडेक। उसके बाद एंटी हिस्टामिन की अगर बात कर लें, जो कि इसकी थर्ड कैटेगरी थी, एंटी हिस्टामिन। एंटी हिस्टामिन जो कि हिस्टामिन के रिलीज को रोकने का काम करती हैं। Anti histamine like chlorpheniramine and diphenhydramine and promethazine are use in cough. हाँ, तो ये सारी मेडिसिन जो तीन मेडिसिन लिखी हुई हैं इनको कफ के लिए हम यूज कर सकते हैं। They relieve cough by their sedation and anticholinergic action. तो ये किस तरीके से कफ में रिलीफ पहुंचाने का काम करेंगे? ये सेडेशन कॉज कराएंगे। ये क्या करेंगे? सेडेशन कॉज कराएंगी। तो सेडेटिव जो इफेक्ट होता है, हमने पहले बताया है, सेडेटिव इफेक्ट में हमारी जो मसल्स हैं उनको रिलैक्स करने का काम करता है। तो ये एंटी हिस्टामिनिक मेडिसिन प्रोवाइड कराने से हमारी स्केलेटल मसल्स रिलैक्स कर जाएंगी, एक्साइटमेंट कम हो जाएगा, बॉडी के सेंसेशन भी प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाएंगे। तो अगर इस तरीके का इफेक्ट देखने के लिए मिलेगा, सेडेटिव इफेक्ट देखने के लिए मिलेगा, तो फिर जो कफ है उसमें काफ़ी हद तक हमें रिलीफ देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि बॉडी के सेंसेशन प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, वहाँ पर एज ए सेडेटिव एक्शन देखने के लिए मिल रहा है। आगे एंटीकोलिनर्जिक एक्शन भी उसी तरीके के जो, अ, कॉलिनर्जिक एक्शंस हैं उनको ब्लॉक करने का काम करेगा। तो उसी तरीके से ये भी एक इफेक्ट शो देखने के लिए मिलेगा। They do not act on cough centre, हाँ, और ये कोई Cough सेंटर पर काम नहीं करता है, ये Cough सेंटर पर काम नहीं कर रहा है। अब ये सीएनएस पर काम करके या हिस्टामिन के रिलीज को रोकने का काम करके ये Cough में ये Cough में रिलीफ पहुंचाने का काम कर रहा है सेडेटिव एक्शन शो करके। बेसिकली पहले भी हम हमने इसी वीडियो में इससे पहले भी बताया था कि हिस्टामिन अगर रेस्पिरेटरी में अगर रिलीज हो रहा है, रेस्पिरेटरी में हिस्टामिन का लेवल अगर ज़्यादा है तो वो रेस्पॉन्सिबल होता है स्पाज्म के लिए, ब्रोंकियल्स को स्पाज्म करता है। जब स्पाज्म करेगा तो ऑक्सीजन की सप्लाई प्रॉपर तरीके से लंग्स तक नहीं हो पाएगी क्योंकि उसमें ब्रोंकियल्स स्पाज्म हो रखी हैं। तो उनको स्पाज्म न होने की वजह से हम एंटी हिस्टामिनिक मेडिसिन भी यूज़ करते हैं। आगे अगर बात कर लें इसमें तो also they do not have expectorant action, हाँ, और ये कोई एक्सपेक्टोरेंट एक्शन भी शो नहीं करता है। आगे they reduce secretion by anticholinergic effect, हाँ, तो ये क्या कर सकता है, ये रिड्यूस कर सकता है सिक्रेशन को। हमारा जो सिक्रेशन हो रहा है बॉडी में से उसको ये कम करने का काम कर सकता है। किस तरीके से? एंटीकोलिनर्जिक इफेक्ट शो करके। एंटीकोलिनर्जिक इफेक्ट मीन्स ये कि यहाँ पर effect show by mucociliary effect, हाँ, म्यूकोसिलियरी इफेक्ट शो होगा, effect show mucociliary effect and उसके बाद में रिड्यूस म्यूकस सिक्रेशन, हाँ, म्यूकोसिलियरी इफेक्ट होने के बाद में यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा हमें कि जो म्यूकस का सिक्रेशन है वो कम होने लगा है। और म्यूकोसिलियरी जो इफेक्ट होता है वो एक तरीके से ये समझो कि वो डिफेंस इफेक्ट होता है, हाँ, लंग्स के मैकेनिज्म एक्शन या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन का डिफेंस इफेक्ट म्यूकोसिलियरी इफेक्ट होता है। तो I hope कि आपको ये चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर क्लियर नहीं भी हुई हैं कोई चीज़ें, कहीं कोई क्वेरी है, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके इसको क्लियर कर सकते हो, उसका रिप्लाई आपको जल्दी ही मिल जाएगा। और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन के बटन को प्रेस करो, जिससे हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुंच सके।